नमस्कार योट्यूब चैनल एन इन्योर्स वर्ल्ड में आपका सुआगत है आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे दुनिया की 10 सबसे खतरनाक नसल वाले कुटे कौन-कौन से हैं वैसे तो दुनिया में बहुत से जानवर हैं और इन सब में अगर सबसे वाफादार और पालतु जीव की बात की जाए तो उसका नाम है कुट्टा दुनिया में कुट्टों की बहुत सी नसलें पाई जाती हैं और इसमें कुछ नसल के कुट्टे तो काफी आकरामक और खतरनाक होते हैं जबकि कुछ अपने मालिक के प्रती काफी वफदार भी होते हैं और कुछ दिखने में बड़े ही स्यांत सभाव के होते हैं आज हम इस वीडियो में आपको कुट्टों की 10 ऐसी नसलों के बारे में बताएंगे जो सबसे खतरनाक मानी जाती है सबसे पहले है पिटबुल पिटबुल नसल का कुट्टा वजन में 16-30 किलो के बीच का होता है और इस नसल के कुट्टे सबसे आकरामक और खतरनाक होते हैं इस नसल के कुट्टों को रखना दुनिया के कई देसों में प्रतीबंद है लेकिन आज भी कई देसों में इसको पाला जाता है जैसे अमेरिका यह कुट्टा इतना खतरनाक होता है कि कुट्टे के परहार और आकरामकता को रोकने के लिए special training लेनी पड़ती है उसके बाद है रोट वेलर इस नसल के कुट्टे बहुत ही सकती साली तो होते ही है साथ में इस नसल के कुट्टों को किसी को भी काटने में महारत हासिल होता है रोट वेलर ने वर्स 2014 में एमेरीका में तीन व्यक्तियों को काट दिया था जिससे उनकी मोत हो गई थी रोट वेलर 148 किलो के दवाब से काटने की क्षमता रखता है इनका वजन 35-48 किलो के बीच में होता है और इस नसल के कुट्टे को भी रखने पर कई देशों में प्रतीबंद लगा है उसके बाद है जर्मन सैफर्ड इस नसल के कुट्टे को पुल्सिया कुट्टे के नाम से भी जाना जाता है और यहें तकरीबन 108 किलो के दवाब से काटने की क्षमता रखता है इस कुट्टे के पालने पर भी दुनिया के कई देशों में प्रतीबंद लगा है और अगर इसके वजन की बात करें तो वहें 30-40 किलो के बीच में होता है उसके बाद है डाब एर्मन पिन्स्चर इस कुट्टे की खास बात यह है कि मालिक को देखने पर यह स्यांत हो जाता है जबकि किसी अजनवी को देखने पर आकरामक रुख अपना लेता है इस नशल के कुट्टे का वजन 33-45 किलो के बीच में रहता है और कुछ देशों में जिन कुट्टों को पालने पर प्रतीबंद लगा है उसमें इस नशल के कुट्टे भी सामिल है उसके बाद है बुलमास्टिफ लंबे पैरों वाले आकार के इस नसल के कुट्टे सभाव में बहुत ज़्यादा अक्रामक होते हैं 2014 में बुलमास्टिफ के काटने से 13 वर्षिया बच्चे की भी मोत हो गई थी और इस नसल के कुट्टों का वजन 50-60 किलो के बीच में रहता है उसके बाद है हसकी इस नसल के कुट्टे इंटेलिजेंट होने के साथ साथ खतरनाक भी होते हैं ये कुट्टे बरफीले मैदानों में बिना पहियों वाली गाड़ी को खीचने में महारत रखते हैं और सलेज डोग के नाम से भी जाने जाते हैं जब यह कुट्टा अक्रामक होता है उस समय किसी की भी जान लेने के लिए उच्चुक रहता है 1980-1993 के बीच 15 लोगों की मौत हस्की के काटने से हुई थी और इस नसल के कुट्टों का वजन 20-27 किलो के बीच में होता है उसके बाद है माला म्यूट इस नसल के कुट्टे उतरी अमेरिका में पाए जाते हैं जिनका वजन 34-50 किलो के बीच में होता है और यह देखने में एक भेडिया की तरह ही दिखते हैं इस नसल के कुट्टों की एनर्जी और इंटेलीजेंसी अध्भूत होती है और भरपूर आक्रमक्ता के साथ एक रिपोर्ट के अनुसार इस कुट्टे के काटने से वर्ष 1966 और 1980 के बीच पांच लोगों की मौत हो चुकी है और इनका वजन 36-44 किलो के बीच में रहता है वॉल्फ हाइब्रिड ऐसा माना जाता है कि इस नसल के कुट्टों की कुछ परजातियां भेडियों और कुट्टों के संकर्ण से बनी है एमेरीका की कहीं राज्यों में इस नसल के कुट्टे पालने पर प्रतीबंद लगा है क्यूंकि यह किसी पर भी अटेक करने की आदत रखता है 14 लोगों की मोत एमेरीका में वर्ष 1989 से 1988 के बीच इसी नसल के कुट्टे के काटने से हुई थी और इनका वजन 37 से 55 किलो के बीच में होता है उसके बाद है बॉक्सर इस नसल के कुट्टों को सिकारी कुट्टों का वनसज माना जाता है बोक्सर नसल के कुट्टों के जबड़े इतने मजबूत होते हैं ये किसी का भी शिकार करने की अक्षमता रखते हैं अडियल कुट्टों के रूप में जाने जाने वाले इस नसल के कुट्टे सुरक्षात्मक नसल के भी होते हैं और इनका वजन 30 से 33 किलो के बीच में होता है और अंतिन नसल है ग्रेट डैन इस नसल के कुट्टे सुरक्षा करने के लिए बहतर माने जाते हैं अगर इनको अच्छे से ट्रेनिंग दी जाए बढ़िया ट्रेनिंग ने मिलने के कारण इस नसल के कुट्टे बहुत जादा खत को ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं सेर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और एन इन यूर्स वर्ल्ड को सब्सक्राइब करना ना भूलें जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यावाद आपका दिन सुभ रहे